सधुआ गांव में हत्याकांड के आरोपियों के घर पर पुलिस ने चिपकाया इश्तेहार। वर्ष 2016 में रंगरा के सधुआ गांव में हुए एक हत्याकांड मामले में फरार चल रहे आरोपियों के घर पर डुगडुगी बजाकर पुलिस ने इश्तेहार चिपका दिया है। फरार वारंटी सधुआ निवासी चुनचुन मंडल और सुधीर मंडल है। रंगरा पुलिस ने थानाध्यक्ष महताब खां के नेतृत्व में दोनों फरारियों के घर पर इश्तेहार चिपकाया है। थानाध्यक्ष महताब खां ने कहा कि अगर कोर्ट द्वारा दिए गए तय समय के अंदर दोनों फरारी थाने आकर आत्मसमर्पण नहीं करते हैं तो दोनों के घरों की सघन कुर्की जब्ती की जाएगी।
खबर 30 सेकंड के विज्ञापन के बाद प्रारंभ होगा।
वानी विवाह भवन, 0 माइल NH 31 Naugachia. शादी विवाह, सालगिरह, रिंग सेरेमनी, जन्मदिन सहित किसी भी प्रकार के पार्टी फंक्शन एवं मीटिंग के लिए जरूर पधारें। 5300 वर्ग मीटर का हॉल ताकि आप अपने परिवार के साथ बैठकर ले आनंद। ग्लास मिरर वॉल ताकि अंदर से लें बाहर के खूबसूरती का नजारा। पूर्णतया वातानुकूलित सभी आधुनिक सुविधाओं के साथ शिवानी मैरिज हॉल। संपर्क सूत्र 9931092632, 9534316464, 8406949533। Naugachia का सबसे सस्ता सबसे अच्छा विवाह भवन। शर्तिया इलाज, माला पहनते हैं गैस्ट्रिक, ब्लड प्रेशर, गठिया, पाइल्स सहित सैकड़ों बीमारी से पाए निजात। होगा सफल इलाज, नहीं तो पैसे वापस। मात्र 72 घंटे में असर शुरू। कीमत मात्र 2100 रुपए। फोन कर अभी ऑर्डर करें, घर बैठे प्राप्त करें। संपर्क सूत्र 9031560165, 9431884830।
रंगरा के दो पंचायतों में शुक्रवार को होगा वैक्सीनेशन। रंगरा प्रखंड के तिनटंगा दियरा और जहांगीरपुर वैसी में शुक्रवार को कोरोना वैक्सीनेशन किया जाएगा। उक्त जानकारी देते हुए रंगरा पीएचसी प्रभारी डॉक्टर रंजन कुमार ने कहा कि सुबह 9 बजे से कोरोना का टीकाकरण किया जाएगा। टीका लेने वाले बुजुर्ग को टीकाकरण के लिए आधार कार्ड दिखाना होगा। रंगरा पीएचसी में 50 लोगों ने कराया कोरोना जांच, एक व्यक्ति निकला कोरोना संक्रमित। रंगरा पीएचसी में गुरुवार को 50 लोगों का कोरोना चेक किया गया। पीएचसी प्रभारी डॉक्टर रंजन ने कहा कि एक व्यक्ति कोरोना संक्रमित पाया गया है, जबकि 49 लोगों की रिपोर्ट नेगेटिव आई है। डॉक्टर रंजन ने कहा कि संक्रमित व्यक्ति को होम क्वारंटीन किया गया है।
मसूदनपुर वैसी गांव में शादी की नीयत से अपहरण करने का प्रयास कर रहे दो युवकों को ग्रामीणों ने दबोचा। रंगरा थाना क्षेत्र के मसूदनपुर वैसी गांव में शुक्रवार को एक लड़की को बहला फुसलाकर अपहरण करने का प्रयास कर रहे दो युवकों को ग्रामीणों ने पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया है। गिरफ्तार युवक नवगछिया के कदवा ओपी थाना क्षेत्र के कचहरी टोला निवासी अभिनंदन राय का पुत्र राजकमल नयन और दिनेश राय का पुत्र मनीष कुमार है। पुलिस ने दोनों युवकों की अपाचे मोटरसाइकिल को जब्त कर लिया है। मामले की बाबत लड़की की मां ने लिखित आवेदन देकर दोनों लड़कों पर शादी की नीयत से अपहरण का प्रयास करने का आरोप लगाते हुए रंगरा थाने में प्राथमिकी दर्ज कराई है। ग्रामीणों से मिली जानकारी के अनुसार दोनों युवक देर शाम मसूदनपुर वैसी गांव आए थे, लेकिन गांव के कुछ लोगों को इस बात की भनक लग गई। जब मौके पर ग्रामीण पहुंचे तो दोनों लड़के वहां से मोटरसाइकिल लेकर भागने लगे, लेकिन गांव वालों ने दोनों को मौके से ही दबोच लिया। ग्रामीणों की सूचना पर पहुंची पुलिस ने दोनों युवकों को मौके से ही गिरफ्तार कर लिया। रंगरा के थानाध्यक्ष महताब खान ने कहा कि मामले की प्राथमिकी दर्ज कर गिरफ्तार युवकों को न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है।
आज की खबर में बस इतना ही। धन्यवाद। लगातार अपने क्षेत्र की खबर जानने हेतु GS news के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें और वीडियो को शेयर कर कमेंट जरूर करें।